1xbet app से पैसा कमाना चाहते हो तो आज के वीडियो में आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप 1xbet app में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। साथ में मैं आपको एक ऐसा promocode प्रोवाइड करूंगा जो आप registration के टाइम एंटर करूंगा, जिससे आपको थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक का फर्स्ट डिपॉजिट बोनस मिल जाएगा। तो ऐप को डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, अपने क्रोम ब्राउज़र या सफारी ब्राउज़र को ओपन करना है, सिंपली सर्च करना है download 1xbet app. Simple है ना, डाउनलोड 1xbet app सर्च करने के बाद पहली ही वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको download for Android and download for iOS भी मिल जाएगा। अगर आपके पास आईफोन है तो आईओएस पर क्लिक करना, अगर आपके पास एंड्रॉयड डिवाइस है तो एंड्रॉयड पर क्लिक करना। मैं एंड्रॉयड पर क्लिक करूँगा तो मेरी एप्लीकेशन ऊपर से डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड करने के बाद आपको ऐप को इंस्टॉल करना है। अभी हम registration के लिए ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिल जाएंगे, registration एंड लॉगिन। सिंपली आपको registration पर क्लिक करना है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस आ जाएंगे, आपको बाय फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपका जो करेंसी है वो आईएनआर ही रहेगा। अगर आप किसी दूसरी कंट्री से हैं तो आप अपनी करेंसी चेंज कीजिएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको promocode का ऑप्शन आ जाएगा। promocode सबसे इंपॉर्टेंट है, यही सबसे बड़ा खेल भी है। एक्स डी वन थ्री जीरो यहाँ पर आपको एंटर करना है। एक्स डी वन थ्री जीरो जब आप एंटर करेंगे तो आप जब भी डिपॉजिट करेंगे उस पर आपको थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिपॉजिट बोनस मिल जाएगा, है ना अमेजिंग। तो एक्स डी वन थ्री जीरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है। टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट करने के बाद उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको ग्रीन टिक पर क्लिक करना है, आपको दिख रहा होगा। ग्रीन टिक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, I am not a robot. आपको ऊपर टिक पर क्लिक करना है, I am not a robot. उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा पूछेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर हमसे ये बसेस पूछ रहा है, ठीक है। आपको क्या करना है, जो भी बस आपको स्क्रीन पर दिखेगी उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर भी बस है, ये भी बस है, ये भी बस है, ठीक है। एंड उसके बाद और एक बार बस आ गई, ठीक है। मैंने बस उसको ख़त्म कर दिया। उसके बाद नीचे वेरीफाई पर क्लिक करूंगा, मेरी वेरिफिकेशन हो जाएगी। उसके बाद मुझे कंफर्मेशन कोड भेजने को बोलेगा, तो मैंने कंफर्मेशन कोड भेज दिया। अभी मेरे नंबर पर कंफर्मेशन कोड आ गया। कंफर्मेशन कोड आने के बाद एक्टिवेट पर क्लिक करूंगा। उसके बाद मेरी आईडी ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगी, या आपको आईडी एंड पासवर्ड स्क्रीन पर आ जाएगा, तो आपको अपना आईडी लॉगिन करना है। मैं लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी आपको डिपॉजिट करना है। डिपॉजिट करने के लिए ऊपर आपको प्लस का आइकन आ रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको डिपॉजिट के बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जी पे, फ़ोन पे, गूगल पे। तो मैं यहाँ पर यूपीआई सिलेक्ट करूँगा क्योंकि यूपीआई सबके पास होता है। लाइक अगर आपके पास जी पे है, फ़ोन पे है, गूगल पे है, सारी चीज़ें आपको पेटीएम है, तो उस पर आप क्या कर सकते हो, इस यूपीआई आईडी पर आपको पेमेंट कर देनी है। ऊपर आपको यूपीआई आईडी आ रही है, ठीक है, इस यूपीआई आईडी पर आपको पेमेंट कर देनी है। इसको आपको कॉपी करना है। कॉपीड हो गया, मैंने कॉपी कर दिया। तो उसके बाद जो भी आपका अमाउंट रहेगा, लाइक मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप तो मैक्सिमम से मैक्सिमम डिपॉजिट कीजिए। लाइक मेरा जो अमाउंट रहेगा टेन थाउजेंड रुपीज़ रहेगा। मैं उस यूपीआई आईडी पर क्या करूँगा, टेन थाउजेंड रुपीज़ का पेमेंट कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी यूपीआई आईडी डालनी है अपनी वाली, तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा। उसके बाद मैं अपना नाम डाल दूंगा। तो उसके बाद जो मैंने पेमेंट किया होगा, पेमेंट के स्क्रीनशॉट पर आपको रेफरेंस नंबर या यूटीआर नंबर जिसको हम बोलते हैं वो आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर ये ट्वेल्व कैरेक्टर्स का आ जाएगा, ठीक है। वो डालने के बाद यहाँ पर आपको कन्फर्म नीचे क्लिक करना है। कन्फर्म पर क्लिक करने के बाद कुछ टाइम में ही आपके आईडी में, आपके वॉलेट में पैसा आ जाएगा। साथ में ही आपको डिपॉजिट बोनस भी मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से हेल्प मिला होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.